ये है इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच मध्यपदेश के सतना जीले में करमचारी को अनुखे अंदाज में विदाई दी गई जहां आ रहे के रिटायर होने पर तहसिलदार ने खुद कारचला कर उन्हें घर तक बुख छोड़ा मध्यपदेश के सतना जीले के तहसिलदार ने ऐसी में शाल पेस की हैं जिसके हर तरफ तारीफोब है दरसल तहसीलदान ने राजस्व निरिक्षक के रिटार्मेंट पर अनूखी अंदाज में उन्हीं विदाय दी वर्षों से बताओ राजस्व निरिकषक सिवय देने वाले सुरेज श्वनकार सोनी को भी ऐसी विदाय की उमीद नहीं थी अमरपाटन तहसिलदार डॉक्टर शैलेंद्र बिहारी शर्मा ने स्टेरिंग वेल, सम्हाली और राजस्व निरिक्षक सुरेज सुर्णकार सोनी को बगल में बिठा कर घर पहुचाया तहसिलदार ने इस तौफे से आराई सुरेज सोनी भी भाव उखो गए मुझे अपने वरिष्ट अधिकारियों के उपर बहुत प्रसंता है एवं मैं सदेव उच्छ अधिकारियों का सम्मान करना उनके आदेश का पालन करता रहा हूं और विशम परिस्थिती में भी सदेव अपना जुड़ाव बना के रखा हूं इसलिए साहब भाव भी हलोकर मुझे ससम्मान मेरे घर तक छोड़ने आये हैं उसके लिए मैं बहुत बहुत उन्हें धन्नवाद देता हूं वैसे भी राजो सिभाग की सेवा में बहुत कठिन परिस्थितियों में कार करना परता है और बिना टीम के कोई भी कार नहीं होता और हम सब लोग एक मिसन के लिए ही कार करते हैं जो राजसरकार से या राजसासन से तै होते हैं और उस मिसन की पूरती में कोई हमारा लीडर होता है कोई कर्म करने वाला होता है नीचे कार करने वाले होते हैं उद्देश सबका इखी रहता है कार को पूर्ण करना है इसमें कोई छोटा बड़ा नहीं है जो लीडर है वो लीडर्शिप करेगा जो वर्कर है वो वर्क करेगा और इसी इसने विस्वास तब हम काम करते हैं तो कार को सभलता तक पहुँच जाते हैं और कार की सभलता के लि ये कभी न भूल पाने वाला है तो वहीं तहसिलदार को ड्रैविंग करते देखा उसने भी तारिफ की सब ने कहा अधिकारी हो तो ऐसा तहसिलदार ने सुरेश को घर पहुचाने के साथ ही उन्हीं भूतपुर्व सेवाओं के लिए साधुवाद दिया राजस्च विभाग जैसे कठिन विभाग और दिसम परश्थितियों में लगभग 40 वर्ष तक इवानदारी पूरवक्सत निष्ठा के साथ इन्होंने काम किया है और बड़े ही गर्व की बात है कि किसी भी प्रकार का इनके पूरे सर्विसकाल में किसी भी प्रकार का दाग नहीं है बेदाग रहे हमें सा इतने कठिन विभाग में जो कि लगभग 24 घंटा मानसिक तनाव से आदमी इसमें जुड़ा रहता है फिर भी इन्होंने अपने पूरे सर्विसकाल के दवरान उतक्रिष्ट कारे किया है और आज इनहीं बातों को इनका सम्मान करते हुए मैं आज इनको अपने खुद ड्राइब करते हुए गाड़ी और इनके निवास तक मैं यहां पर पहुँचाया हूँ सुरेश और सेलेंद्र बिहारी दोनों के लिए ये कभी न भूल पाने वाला पल थी सुरेश पिछले 40 सालों से अमर पाटन तहसिल छेत्र में ही सिवाय दे रहे थी तेज जुन को रिटायर हुए तो खुशियों के साथ दिल में दर्द भी था ऐसे समय में तहसिलदान ने खुशियों की सौगात दी सुरेश ने कहा कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे रिटायर्मेंट पर कोई अधिकारी मुझे इस तरह से विदाय देगा आज का दीन मेरे और मेरे परिवार के लिए याद कर रहेगा न्यू वीडियोज की अपटेच पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बेल आइकन को दबाए